हेलो डियर स्टुडेंट्स मैं आपकांग के सर लेके आ गया हूं नीट के सारे के सारे पी वाई क्यू को क्वेस्टन को ले करके जैसा कि आपको पता है नीट के लिए प्रिवियस येर क्वेस्टन कितने इंपोर्टेंट होते हैं ये आप से बहतर कौन जानता है तो जितने भी क्वेस्टन अभी तक पिछले 5 सालों में आए हुए हैं वो सारे के सारे हम वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो आज का यह हमारा पहला वीडियो है जो कि आपका 11 गिलास का पहला चेप्तर सम बेसिक कॉंसेट ऑप केमिस्टी पे है या हम इसी को mole concept भी बोलते हैं तो हम start करते हैं mole concept के questions को तो start करने से पहले मैं आपको एक बात पता देता हूँ कि यहाँ पे आपको limiting reagent आपको moles, आपको concentration terms, stoichiometry और empirical formula के बारे में पता होना चाहिए इन questions को करने से पहले आप क्या करेंगे वीडियो को pause करेंगे इमानदारी के साथ और जब वीडियो को pause करने के बाद आप खुद से questions को solve करेंगे और यदि आपको कहीं भी problem आती है तब आप वीडियो को pause mode से हटा के देखेंगे यह आप पूरी और पूरी इमानदारी के साथ निभाएंगे आसा करता हूँ मैं तो इसी के साथ मैं आपका वक्त जाया ना करते हुए स्टार्ट करता हूँ पहला question सम बेसिक कॉंसेप्ट ऑफ केमिस्टी का लिखा हुआ है which one of the following has maximum number of atoms यह आपका question need 2020 में आया था जैको मैं आपको दो तरीके से बताऊँगा आप डारेक्ट अप्जेक्टिव अप्रोच से भी questions को कर सकते थे इस question को और आप डारेक्ट बेल्यू रखके भी आप question को कर सकते थे यदि मैं इस question की बात करूँ तो यह आपका ncrt का question number 28 ज लिया है वहां पर chlorine ले लिया था यहां पर oxygen ले लिया है बस थोड़ी सी बस values चेंज है वहां भी लीथियम था यहां भी लीथियम है तो चलो अपन इस question को solve करते हैं तो आप पहले वीडियो को पहुच करें और question को solve करें खुद से तो देखो यहां पे लिखा हुआ है पहला 108 तो आपको पता है simple सी बात यदि हम मैं मूल की बात करूँ तो मूल कैसे आते हैं आपके मूल आते हैं mass upon molar mass ठीक है यही आता है आपको यहां पर बताना क्या है आपको यहां पर यही बताना है कि maximum number of items किस में होंगे कि पहले option में होंगे या B में या C में या D में तो पहले म मैं आपको एक-एक option करके दिखा दो किस तरीके से आप करेंगे तो देखो यहां पर जब आप मास देखेंगे तो यहां पर पहले बाले की यदि में बात करूं सिल्वर की जब हम एक ग्राम सिल्वर सॉलिड लेंगे तब देखो मोल कैसे आएंगे मूल आपके आएंगे simple mole equal to mass कितना है 1 upon molar mass कितना है 1008 ठीक है अच्छा अब मैं यहां पर बात करूं यदि number of atoms की तो कैसे करोगे आप number of atoms तो देखो atoms की बात करें तो आप simple mole में किस से multiply कर दोगे बोलो एवो गैट्टो नंबर से multiply कर दोगे तो एवो गैट्टो नंबर बेटा कितना होता है 6.023 into 10 to the power 23 इसको इसी तरीके से रहने दो थीक है इसको इसी तरीके से रहने दो अब देखो अब यहां पर क्या होगा यह लिख दिया हमने अब ह हम हैं दूसरे के निकालते हैं बी के बी में क्या है देखो भी बी में क्या दिया हुआ है आपको यह हमने एटम तिलवर के निकाल दिया हुआ है कितना एक ग्राम तो यहां भी हम मोल निकालते हैं मोल्स ओफ मैंगनीसियम तो मोल निकालेंगे मैंगनीसियम के वो कितने आए ये बन वाई 24 इन्टू एवोगेड्रो नंबर यह आ गया ठीक है अच्छा अब देखो तीसरा सी सी में क्या हुआ सिंपल तो देखो सी में भी होगा बन ग्राम ऑफ ऑक्सिजन दिया हुआ है तो बन ग्राम ऑफ ऑक्सिजन दिया हुआ है तो देखो अब यहाँ पर आप मोल निकालेंगे तो मोल कैसे आएंगे आपके मोल आएंगे आपके सिंपल मास मतलब बन हो गया ठीक है तो देखो जब मैं मॉलीक्यूल निकालूंगा नंबर ऑफ मॉलीक्यूल तो कितने आएंगे बनवाई 32 इंटू एन यह नहीं मतलब कितना 6.023 इंटू 10 to the power 23 भाई देखो कुछ लोग 6.022 लेते हैं तो यह था मत वोलना भाई सर गरत बता है नहीं भाई सर भी सही बता रहे है 6.023 लेलो यह 6.022 लेलो बात एक ही है अब देखो हमने इसके अब मॉलीक्यूल निकाल लिए अब एटम्स निकालने हैं तो एटम्स नि एक ऑक्सीजन मॉलीक्यूल में कितने एटम है बेटा एक ऑक्सीजन मॉलीक्यूल में दो एटम है जब एक ऑक्सीजन मॉलीक्यूल में दो एटम है तो आप किस से मल्टिप्लाई कर दोगे आप देखो किस से कर दोगे नब एटम्स आप ऑक्सीजन 1y 32 इंटू 6.023 इंटू किस से multiply कर दोगे आप simple 2 से multiply और कर दोगे तो देखो ये 2 cancel हो जाएगा simple 32 से कितना आएगा 16 हो जाएगा तो यहाँ पे जो number of atoms आएंगे वो कितने आएंगे वो आजाएंगे 6.023 into 10 to the power 23 divided by 16 ये आगे आपके ये क्या आगे आपके number of atoms आगे आप oxygen के अब देखो अब फोर्थ बात दी गई है डी option डी option में देखा जाए तो क्या लेखा हुआ है डी में लेखा हुआ हो वन ग्राम ऑफ लीथियम लीथियम का अटमिक माश कितना होता बच्चा से बन तो देखो लीथियम का अटमिक माश जब सेवन है तो आप लिखोगे मूल एक्वल टू क्या आएगा मास अपॉन मूलर मास तो नंबर ओफ एटम्स कितने आएंगे लीथियम के बेटा नंबर ओफ एटम्स आ जाएंगे सिंपल वन वाई सेवन इंटू यहां पे कितना हो जाएगा एवोगेटो नंबर 6.023 इंटू 10 to the power 23 तो यह सिंपल आपके क्या हो गए लीथियम के नंबर और ओफ एटम्स हो गए अब देखो वीड़ा ज्यां समझना है आप यह अब आपको कैसे अब तो शापकर निकाल ली आपको क्या बताते से मैक्सिमूम नंबर ओफ एटम्स बताने हैं तो अब आप क्या देखेंगे लेकिन डेनोमिनेटर में नुमिनेटर में तो सब जगे तो देखेंगे तो सबसे चोटी वैल्यू में कहा है तो आप देखेंगे यहां पे हैं कहां पे लीथियम है तो लीथियम के सबसे कम वैलू है तो इसके जो नंबर ऑफ एक्टम्स हैं वो सबसे ज्याद आएंगे ठीक है यह बात तो किलियर होगी और आप यहां से भी देख सकते थे यदि आप देखते तो यहां से भी यह बात देख सकते थे बन ग्राम ऑफ लीतियम यहीं से होगा आपको यह सब करने की भी जभी ज़रूरत नहीं थी तो इसका अंसर की हो जाएगा बच्चा सीढ़ सीढ़ा डी ऑप्सन हो जाएगा तो इस तरीकेara Radio को सना लिए हैं तो आपको इस तरीके से हैंडल करना होता है तो आपको रूरते से यहीं यहीं से इंप्राटrukt ज लो यह आप्का आपका एने वाई 24 ठीक है और यहां पर हो जाता आपका एने वाई 16 और यहां पर हो जाता क्या हो जाता था क्या दी आंसर हो जाता तो आप पस वैल्यू सेम नहीं थी दो की बाकी लीथियम वहां भी आंसर था और यहां भी आंसर है आप जाके देख सकते हैं एंसी आइटी का पहले चैप्टर का ट्वंटी एट को से नंबर तो देखो यह आपको सॉल्यूशन भी दिया हुआ है अब इसी के साथ अब हम चलते हैं यह यहां पे दूसरे नंबर ओ क्वेसन किस पे दूसरे नंबर फोर्षेंटर दूसर क्या बोल错 समझते है जो पुचा गया है दूसरा सं पूने त्वंटी रिउन क्वेfund क्या है तोसमील यहां पे क्या है देखो बहुति ही अच्छा पूशन प्रॉसेस अब बच्चे को यहां पर प्रोसेशी ही नहीं पता होति क्या है तो यहां पे इसेक्ट हो गेसे करेगा तो यहां पर इसी तरीके पूछता है उन्हीं बताएघा हो हमें पता होनी चाहिए राओ के देखिव यहां पर अपके सिंपल सा फंड़ा जब आपको यहां पर numer of moles of hydrogen dihydrogen molecule hydrogen molecule required to produce 20 moles of ammonia through haber process मतलब यह बोल ला है जब हमने 20 moles ammonia मिल रहा है ठीक है ना तो मैं यह भता हो hydrogen के molecules कि पने यूज होंगे तो देखो आप वीडियो को पहुच्छ करो तो पहले अब देखो तो यहां पर एंड टू पिल्स हाइच टू गिफ टू अ यहां पर यहां पर द्यान समाझना वो यह हम बात कर है यहां पर एक मॉल नाइट तोजन से यदी आपको फिसको पता है यह इस ट्राइच्य में थे हैं ओपीएंट सिंपल ठीक मास बॉल्यूम रिलेशन बॉल्यूम बॉल्यूम एह रेलेशन आपमें आपने देखा हुआ तो देखो यहाँ पर एक मोल ये तीन मौल ये रियक्ट कर रहा है तो ये कितना मौल बंदा है दो मौल बोलो ये ये बंदा ठीक है अब मैं ऐसा लेख सकता हूँ यहां पर जब मैंने ये 20 मौल बन रहा है तो ये एक बात बताओ ये कितना लिया हुआ बच्चा हमने ये 10 मौल लिया हुआ ये 10 मौल और ये क्वेस्टन है और मोल मोल रेशियो वाला क्वेस्टन है तो देखो यहां पे यदि हम यहां पर आंसर देखें तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चा सीधा डी ऑफशन हो जाए कितना आसान कुशन हो आपको यह लिखने की ज़वरत भी नहीं थी यहां पर दिख रहाता आप एक्क parked ह yen लिखते हैं आपको यह एक मोल तीन मोल दो में अलिक है सम्झान न के लिए कर आप दायरेक्ट भी का सहतffee आप 10 इसके 10 इसके 30 मॉल इसके सब्सक्राइब होगे तो इसमोल होगे तो आंसर दीग हो गया डिको यहां पे आपको अज़ानी से आप सकते है ठ taper54 मोल हुए फढ़ल देख सकते हैं डिलेंत हैं अगे बड़ते हैं टू की need 2018 में पूछा गया था बड़ा ही अच्छा question था समझो यहाँ पर क्या पूछा गया था यहाँ पर question था in which case is number of molecules of water is maximum यह पूछ रहा है number of molecules of water किसमें सबसे ज़्यादा मिलेंगे तो देखो यह भी पहले जैसे question है बस यहाँ पर थोड़ा सा difference कर दिया है तो आप क्या करना है आपको वीडियो पहुच करना है और question को solve करते हुए चलना है तो देखो यहाँ पर देखा जाए तो यदि मैं density of water याद उनी चाहिए density of water जो होती है वह आपकी given होती है one gram per ml ठीक है one gram पर ml होती है सिंपल थी तो देखो यहाँ पर यादी मैं बात करूँ ए में एका मैं निकाल नंबर आफ मोली क्यों तो एक टीन एमेल है 18 ml of water है ठीक है तो यदि आपको पता है density equal to क्या होता है मास अपॉन वॉल्यूम तो मास निकालने के लिए क्या हो जाएगा सिंपल देंस्टी इंटू वॉल्यूम तो देंस्टी कितनी वन इंटू 18 तो मास कितना आ गया वाटर का तो अब आप करोगे सिंपल कितने 18 अपॉन 18 मतलब कितना आ गया वन कि वाटर का मॉली कुलर मास कितना होता है आपको ही पता है सिंपल यह आगे अच्छा अब मैं सी में मल्टिप्लाइ कर देता हूं क्या इसक्राइब नंबर आप मॉली कुल्स वाटर तो मॉली कुल्स की बात करूंगा देखो मॉली क्यूंग और वाटर एक क्वाल टू कितने हो जाएंगे वन इंटू एने मतलब वन इंटू यह हो गया अब देखो यह तो मॉली कुल्स वाटर की बात हमने कल लिए इसमें इतने हैं अब मैं दूसरे की बात करता हूं ऑप्शन की जीरो पॉइंट कितना है वन इट ग्राम ऑप बाटर जब जीरो पॉइंट वन इट ग्राम ऑप बाटर दिया हुआ है तो देखो मतलब कितने हो जाएंगे यह हो जाएंगे सिंपल बनवाई हंडेट मतलब बनवाई हंडेट वोले तो मतलब यह हो गया सिंपल इतने मूल लिख दो अब आपको पता है यदि मॉलीक्यूल्स वाटर की बात करेंगे कितने हो जाएंगे मॉलीक्यूल्स और वाटर तो सिंपल तो कितने आएंगे 6.023 इंटू 10 to the power 23 डिवाइड वाइड हंडेड तो यह उपर जाएगा तो तो यह सिंपल आजाए 6.023 इंटू 10 to the power 21 इतने आगए molecules of butter ठीक है यह तो बहुत कम है यह के तो अभी इतने है 6.023 इंटू 10 to the power 23 चलो अब मैं बात करूँ सी की इदि मैं सी की बात करूँ तो देखो सी में क्या होगा आपका सी में दिया हुए जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू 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 फो लीटर ऑफ बाटर वैपर्स एट वन अट्मोस्फिरिक एंड टू सेविंटी थी कैल्मिन ठीक है वह यह तो इसने सिंपल इतनी वाटर वैपर्स दे दियें तो देखो बैपर की जब जब बात आएगी तो डिवाइड वाई क्या होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फो लीटर कितना होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फो लीटर वह भी किस पे एट स्टीप किस पे एट स्टीप स्टीप बोले तो स्टेंडर टेंपरेचर एंड प्रेसर की बात कर रहा हूं अब देखो यहां पे अब क्या होगा सीखी में बात कर रहा तो देखो यहां पर मोल कैसे आएंगे मोल आपके सिंपल आ जाएंगे 0.0022224 डिवाइड वाई 22.4 ठीक है यह मोल आ गए और जैसी आपके मोल आएंगे तो क्या जाएगा यहां से मोल कितने आ जाएंगे आपके यह आएंगे आपके सिंपल बन वाई 10,000 या मैं ऐसी को लिख सकता हूँ बन वाई 10 to the power 4 तो अब आप यह बताओ मुझे यह मोल आ गए आपके मॉलीक्यूल्स और बाटर कितने हो जाएंगे अब एक बात आओ यह 10 to the power 4 प्लस में है यह उपर जाएंगे तो माइनस में होंगे जब माइनस में होंगे तो कितने हो जाएंगे 19 बचेंगे सिंपल तो यहां पर कितने बचे 10 to the power माइनस 19 जेखो एक एक उप्शन में चक करके बता रहा हूं ठीक है हमें तो देख रहा है यहां से आप डार्यक्ट भी देखते तो एक मॉल मिल ला है आपको देख रहा है यहां पर देखो यदि मैं ऑप्शन से करता तो 0. पॉइंट बनेट कराम सीज़ा देख रहा बनवाई हंडेट टाइंज नहीं भाई यह नहीं होगा इसके यह भी के बनवाई 10 to the power 4 टैंज नहीं भाई यह भी नहीं होगा यह कितने वह थे मोल पहले से बोल ला है तो सबसे जाए जो मोल सोंगे में देख रहा है इसमें डार अब आपको पता है तो मॉलीक्यूल क्याते आएंगे वाटर के मॉलीक्यूल आएंगे ऑफ बाटर सिंपल मूल इंटू एवोगेड्डो नंबर 23 इंटू 10 to the power 23 तो कितना हो गया यह 6.023 इंटू 10 to the power 20 यह आगया तो अब आप इसको solve कर लिए आपने तो देख सकते हैं आप यह आंसर देखना चाहें तो सबसे जादा जो आ रहे हैं आपे मॉलीक्यूल और वाटर वो आ रहे हैं आपके 18 ml वाटर में किसमें 18 ml वाटर मे मेरा चाहें simple किया आंसर हो गया तो देख सकते हैं अप यह आंसर हो गया आप इसमें कर देंगे कॉन्सा अप्षान हो जाएगा आपका simple a option हो जाएगा तो देखो भई a option हो गया तो आई होप आपको किलियर हो गया हुआ ठीक है देखो भई आपको दोनों method बता दिए आप एधी practice करेंगे तो आप डिरेक्ट भी question solve कर सकते हैं देखेगा आपको लेकिन आपको प्रैक्टेस होनी चाहिए आपको इतनी calculation करने की अगला question भी बड़ा मज़ेदार है तो देखो यह question जो आया है देखा जाए तो ने 2018 में पूंचा गया था बहुत ही मज़ेदार question था जान समझना अब देखो यहां पे पूंचा क्या गया था क्या लेखा हुआ है एक mixture है और 2.3 30 gram of formic acid ठीक है वही पर्मीक अचिछीन कह एक मिक्चर है and 4.5 gram और जलेक एसे ठीक है इस तीटेद विह concentration H2SO4 किस से treat कर रहे हैं हम H2SO4 से treat कर रहे हैं the evolved gaseous mixture is passed through KOH plates ठीक है ना कि वेच मतलब किस से फिर हमने जैसी वो reaction हो गई फिर हमने उस gas को pass कर दिया KOH plates से ठीक है ना जैसी plates से pass किया तो फिर वो पूच रहा है यहां पे क्या बचा जितना remaining product बचा हुआ है उसको आप gram में बता दो क्या स्टीपी पे बचा हुआ है तो देखो ध्यान से समयना बड़ा ही आसान question है बड़ा मज़ेदार question है तो यदि मैं बात करूं जो H2SO4 होता है simple logic के लिए मैं बताता हूं जो H2SO4 होता है यह आपका होता है क्या करेगा जैसे माल लोग आपने यहां पे जैसे formic acid की reaction कराई और formic acid की reaction जब आपने H2SO4 से कराई तो यह dehydrating agent है जब dehydrating agent है तो समझना यहां पे तो यह क्या करेगा यह इसको convert कर दे किसमें CO plus CO2 में यही होगा sorry CO plus H2O में किसमें H2O है यह हो गया यह गलती नहीं करना H2O मिलेगा यहां पर water अब होता क्या है यहां पर यहां पर बात करूं इनीशली यहां बात करूं पहले मैं आप calculate करोगे तो बन फिलस 12 फिलस 32 फिलस बन तो कितना हो गया यह हो गया आपका 32 फिलस 12 मतलब 44 फिलस टू कितना हो गया 46 तो देखो 46 हो गया तो आप यहीं मोल निकालेंगे तो मोल कितने आएंगे 2.3 मास अपॉन मोलर मास 46 हो गया समय ना यहां पर द्यांद सप्राइच्व मैट्टी कोर्शन है कितने इनीशली मोल इतने थे अब मोल निकालेंगे अब इनीशली में इसके क्या है यह कुछ बने यह नहीं थे इनीशल में का रियक्षिन इस्टार्ट ही ती अब रियक्षि complete हो गई जब reaction complete हो गई तो यह moles क्या हो जाएंगे घटम हो जाएंगे जर यह मोल्स खतम हो जायेंगे मतलब यह कितने बनेंगे ज़िए हम बात करें ज़िशका करें कर 없다 कि कितना कुधा आ रहा है यह आईगा आपका 23 सिंपल 46 मॉल्स आएंगे तो यह कितने मिलेंगे आपको ज़िए देखा जाए तो सी ओ भी कितना मिलेगा वही वन वाई 20 एस टो भी कितना मिलेगा बन वाई 20 ठीक है यह बन वाई 21 दूसरा समझना अब दूसरा इसने कह लिया तोक जलेक अजलेक ऐसे ने का जो फर्मूला होता है वह होता से कराइं मतलब यह भी कैसा डीध्य येटिन येंट है जब d hide dating एजन्ट है तो यहांपyr क्या मिल आपको एक तो सियो मिला कर्भन और sorзд कर्भन डायोक्साइड पलड़ाइन ये मिल गाँको ठीक है ये तीनों मिल गए अब एक या होगा ज्ली में इसके क्या निकालो इसके मैं निकाल रहा हूं याँ पे simple से moles तो moles के लिए आपको पता है कि ये कितने ग्राम लिया था 4.5 ग्राम लिया था कितना लिया था 4.5 ग्राम यदि 4.5 ग्राम अग्जले कैसे लिया है तो molar mass की बात करें तो कितना आएगा ये आएगा simple आपका 2-times कर देता हूं, 12, 16, 16 16 plus 16 plus 1, कितना हो गया? ये हो जाएगा 16, 12, हो गया, 28, 28 और 16, कितना हो गया? 28, 16, 44, 145, मतलब, कितना हो गया ये? 90 हो गया, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, 4.5 by 90, मतलब, यहां भी कितना हो गया फो इनीशियली मोल्स के दी में बात करूं तो यह हो गया 4.5 divided by 90 ठीक है जब इनीशियली मोल्स 4.5 divided by 90 है तो एक बात बताना मुझे सिंपल सी यहां पे तो क्या हो जाएगा यह भी जो मोल्स आएंगे यह कितने आएंगे बनवाई 20 ठीक है अच्छा इनीशियली तो यह 00 होंगे ठीक है 00 होंगे लेकिन जैसे ही आप यह फाइनली क्या होंगे जब इनीशियली रियक्षन इस्टार्ट ही नहीं हुई थी जब र चीनल पार्ट यहां पे कितना बचा बनवाई 20 बनवाई 20 ठीक है यह बचा सिंपल आप देख सकते हो आप तो देखो सिंपल इतने मिल गए अब क्या हुआ अब हमने इसको क्या किया अब इबॉल्वर्ड गैसियस मिक्षर जो मिला में यहां पर कार्बन मोनोक्सइड मिला है अब हमने सको किस से पास करा दियाור हमने सको पास करा दिया जीश को हैं है की यहीर सी मेश्चिर है कि सब्सक्राइं तो लिए ऌट कर लिया कर लिया चैनल सी ओ टूप एब्जॉर्ब कर लिया तो मतलब देखा जाए तो बचा क्या कारवन मोन आपसाइट अब जैसे कारवन मोन आखसाइट बचा समाःना यहां पर कारवन मोन आखसाइट बचा अब हमें इसी की बात करना था पूंच रहा था बाटर वह पढ़ा रहेगा उसकी कोई नीड नहीं अब देखो तो यहां पर कारुन मोन ओक्साइड लिया तो देखो यहां बात करें मौल्स ओफ सी ओ कितनी है जो पहले वाले में ही वन वाई 20 मिल ला है दूसरे वाले में ही 1 वाई 20 मिल ले है जदी मैं इसका LCM लूँगा तो क्या आएगा 1 वाई 10 आएगा ठीक है अब यदि मैं मास ओफ सी ओ बात करूं मास ओफ यहीं बचा स्थी करता हुए कि क्या बचा है आपको सिंपल बात करें तो c त revolver गाव देग सी कारवन मोनौक्सडी कारवन खुले थी का mm में नकालेंभी मास ओक् Ground carbon monoxide क्या हो जाए रबन वाइट 10 इन्टू 28 योगि आपको पता है जो मास आप निकालते हैं जो मास आप निकालते हैं मास निकालते हैं मास निकालते हैं आप मौल इंटू किस से बोलो मौलर मास से यहां पर क्या आगया सिंपल 2.8 ग्राम आगया तो 2.8 ग्राम रिमेनिंग बचा हुआ था वह आंसर हो गया तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सी आंसर हो जाएगा इस तरीके से आपको question को solve करना है तो I hope आपको यह बात के लिए हो गई हो है आप देख सकते हैं आप सी आंसर लेखा हुआ ठीक है अब हम चलते नेस्ट कोशन पर अगला question आया था नीट सेकेंड टूटाउजन सेश्टीन मैं आपको पता है नीट सेकेंड नीट वन क्या हुआ था आपको पता है लीक हो गया तो उस टाइम पेपर तो नीट सेकेंड आ रहे हैं वो आपके simple NCIT से आ रहे हैं और एक बात और ध्यान रकलो यह पीवाइक क्यूब बहुत अच्छे से कर लो बहुत अच्छे से देख रहे हो आप ठीक है अब देखो जो नेस्ट कोशन दिया हुआ है यदि हम बात कर रहे हैं यहां पर सपोज दा एलिमेंट एक्स 3y2 ठीक है अब यह बोला वहन 0.mol of xy2 वे 10 ग्राम मतलब उसने यह बोला simple xy2 का जो ग्राम दिया हुआ वो कितना है वो 10 ग्राम दिया हुआ ठीक है समाझना अब मोल कितने दिए गए 0.1 मोल दिए गए ठीक है और जो xy2 के मोल दिए गए एक्स वाइटू के जो मोल दिये गए हैं वो कितने हैं वो हैं आपके 0.1 मोल ठीक है अच्छा इसी तरीक से देखो xy2 x2y3 भी दिया हुआ है स्वारी x3y2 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 की बात की जाए तो सिंपल इसके ग्राम कितने दिए गए हैं 0.05 मोल ठीक है यह तो मोल हो गए और ग्राम कितने हैं इसके ग्राम दिए गए हैं आपको सिंपल 9 ग्राम तो देखो इसके जो ग्राम है यह तो मोल हो गए और जो ग्राम दिए गए हैं simple X3 by 2 के गो दिया गया आपको Simple 9 Gram ठीक है चलो कर लेते हैं क्वेश्चन आपको क्या निकालना है X and Y के क्या बताने अटोमेख बताने तो बहुत ही आसान कोश्चन है समझो यहां पर तो मोल दिए गए हैं तो देखो मोल आपको पता है मोल क्या होते हैं बोलो mole जो होता है वो क्या होता है mass upon molar mass समझना तो यदि मैं बात करूँ mole of xy2 की किसकी बात कर रहा हूँ xy2 की बात करूँ तो यहाँ पे mole of xy2 कितने दिये गए 0.1 और mass कितना दिया हुआ है यदि mole हम बात करें यहाँ पे mass दिया हुआ है simple 10 gram कितना है 10 gram अच्छा यदि मैं molar mass की बात करूँ तो molar mass कैसे आएगा देखो यदि molar mass की बात करें तो ध्यान से समझना यहाँ पे यहाँ पे molar mass क्या हो जाएगा sum of atomic weight of each element यही तो होता है तो देखो यहाँ पे x है x हो गया मास of x हो गया मैंने capital x simple ही रख दिया capital x का mass atomic weight plus y दो है तो हमने 2y कर दिया simple atomic weight लिखे हुए है तिक है इस बात को ज्यान रखना यह x हो गया यह 2y हो गया तिक है इस तरीके से क्या जाएगा atomic mass आजएगा अब मैं यहाँ पे equation लिखा जाए तो यहाँ पे क्या आजाएगा equation simple यहाँ पे आजाएगा x plus 2y equal to कितना हो जाएगा 10y.1 ठीक है यह हो गया अब देखो इसको और मैं simplify में लिख देता हूँ तो यह आजाई equation x plus 2y equal to 100 यह पहली equation आ गई आपकी ठीक है यह पहली equation आ गई कहा से xy2 के form से अब देखो अब हम दूसी equation निकालते हैं दूसी equation के लिए क्या है x3y2 है ठीक है यहाँ पे mole भी दिये गए है और mass भी दिया हुआ है तो देखो क्या हुआ आप यहाँ पे जब आप यहाँ पे calculate करेंगे तो दिहान से देखना क्या आएगा आप यहाँ पे mole equal to simple भी लगाएंगे mass upon molar mass तो देखो mass upon molar mass लगाएंगे तो यहाँ पे जो x3 by 2 के mole हैं वो कितने similarly यहाँ आप देखेंगे तो वो हो जाएगा simple आपका देखो 0.05 equal to mass कितना 9 gram divide by molar mass कैसे आएगा देखो x3 मतलब 3x है तो इसका atomic weight plus कितना हो जाएगा by 2 मतलब 2 का simple 2y तो यह देखो इस तरीके से हो गया अब क्या होगा यहाँ पे 9 by 3x plus 2y तो आप इसको लिख सकते हैं 3x plus 2y equal to 9y 0.05 एक काम करो 100 से multiply 100 से divide कर दो जब आप 100 से multiply 100 से divide करोगे तो यह कितना आएगा देखो मैं यहीं पे solve करके लिख दे रहा हूँ 900 divide by 5 यह कितना आएगा 180 आजाएगा ठीक है तो मैं यहाँ पे 100 से multiply और divide कर रहा हूँ तो यह जब मैं overall आप equation लिख देता हूँ यहाँ से equation आगी 3x plus 2y equal to यह आगया simple 180 ठीक है यह equation number 2 हो गई बन और 2 आगई अब आप देखो मैं क्या कर रहा हूँ अब यहाँ पे हमें simple कि लास तेंथ वाला concept लगाना है simple elimination method बस हो जाएगा question solve आपको दो दो unknown है दो equation है बस हमें एक को माइनस करना है वह simple आपको x और y की value निकाल लिए तो देखो कैसे करेंगी आप एक काम करो second equation में first equation को माइनस कर दो तो क्या हो जाएगा फ्रॉं सब्स्ट्रेक्टिंग फ्रॉं सेकेंड माइनस सब्स्ट्रेक्टिंग सब्स्ट्रेक्टिंग कर रहा है हम ठीक है न कहां से 2-1 से ठीक है न सेकेंड को बन में माइनस कर दो देखो क्या हो जा तो यहाँ पर दी हम बात कर रहें तो क्या लेखा हुआ है देखो डिजय ओ परतो फिरिएक्स प्लस टूबाइ उपल टूब टू अट्यक क्या लेखा हो ऑगा है 3x प्लस टू बाइट्टी दिवाइड वाई ARE माइनस में क्या करना हमै एक्स प्लस टूबाged को टूब 1-2 एट्टी लो भाई यह आ गया मैनस कर दिया हमनें तो अब यहां से की आ गया सिम्पल एटी आपॉइन 2 मतलब कितना आ गया एक्सफवल टू आगए आपका सिंपल 40 तो आई होप आपको यह बात भी के लिए हो गई ठीक है ना एक्से क्वल टू फोट्टी आ गया तो देखो पहला तो वैलू आ गया पहला तो हमें निकल के आ गया मोलर मास है ना अब देखो यहां पर पूछा आगया आगया इस बात करूं तो मैं आप लिख देता हूं आप हम देखते हैं यहां पे आप एक्स की वैल्यू सब्स्ट्यूट कर देते हैं किसी बीकूएसन में मालो मैंने इक्वेशन में सब्स्ट्यूट कर दी तो क्या हो जाएगा फश्ट केर्टेशन में पुट एकसिक्वल को टुवट्ी एकसिक्वट्टू लुट्टी इन इक्वेशन आप ठीक है अब जैसे इन एक्वेशन बन में करोगे तो क्या आजाएगा आपका तो देखो यह आजाएगा सिंपल यहां पे 3 into 40 फिलस 2y equal to 180 तो कितना आगया यह आगया 120 देखो यह आज़ाएगा सिंपल देखो आपको यह सॉल्यूशन भी दिया हुआ है तो हमारा भी और सॉल्यूसन में भी यह अंसर दिया हुआ है यह मजेदार ने पिछले 5 सालों में बड़े मजे दार और कोश्व संसा आये और कोई बी ऐसा को मिनट से ज्यादा ले आप आसानी में ने तो आप एक्स्प्लेइन किये हैं तो आप देखरों पूरा एक्स्प्लेइन किया इसलिए मुझे टाइम लग रहा है आप जब सॉल्व करेंगे तो सिंपल सा पीछे जाएंगे वीडियो को फिर से देखेंगे किलिया करेंगे कॉंसेप्ट फिर आंगे बढ़ जाएंगे जब तर देखते रहेंगे तब तक कि आपको किलियर ना हो जाए और दूसरी बात important कि आपको घबराना नहीं वाद सेलेक्शन लेना है क्या लेना सेलेक्शन तो सेलेक्शन के लिए पीवाई क्यू आप जरूर करें और जरूर देखें और कहीं भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हैं तो आपको यह बात के लिए हो गई होगी इसी के साथ यह चैप्टर होता है ही पर समाप मिलते हैं अपन इसी प्रकार के नेस चैप्टर के पीवाई क्यू फोर